नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है रास्ट्रिय जंतादल के प्रमुख लालू प्रसाद 5 जुलाई को लगभग 4 साल बाद किसी राशनिती कारेक्रम में ही सलेंगे 5 जुलाई को आरजेडी का स्थापना दिवस है आरजेडी 25 स्थापना दिवस को सिल्वर जुबली कारेक्रम के रूप में मना रहा है 5 जुलाई को ही राम विलास पासवान की जैनती भी है आरजेडी की तरफ से पहले ही घोशना की गई है कि पार्टी की तरफ से इसे राज्य भर में मनाया जाएगा वहीं आरजेडी निता तेजस्वी यादोफ के देखरेख में पार्टी के स्थापना दिवस को लेकर तैयारी तेज कर दी गई है हलाकि पार्टी की तरफ से कहा गया है कि कोरोना गाइडलाइन के मताबिक बड़े पैमानी पर कारक्रम नहीं किये जाएंगे पार्टी अध्यक्ष लालू प्रसाद कारकरताओं के साथ वर्चुल समवाद करेंगे कारकरम का उद्खाटन लालू प्रसाद ही करेंगे पार्टी की तरफ से कहा गया है कि 5 जुलाई को राजे के सभी 243 विधान सभा शेत्रों में पार्टी के नेता 25-25 पौधे भी लगाएंगे बता दें आरजेडी नेता तेजस्वी यादोव ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि 25 सालों के कठिन परिक्षम के दम पर ये पार्टी खड़ी हुई है उन्होंने कहा कि आरजेडी किसी जाती या धर्म की पार्टी नहीं है साथ ही उन्होंने कहा कि पार्टी का विस्तार नए शेत्रों में भी हो रहा है आपको बता दे लगतार बदलते राजनितिक घटना करम के बीच लालू प्रसाद इस्थापना दिवस कारे करम में किन बातों पर जोर देंगे इसे लेकर सब की निगाहें होंगी बताते चले कि हाली के दिनों में राजजद की तरफ से लगतार ये दावे होते रहे हैं कि आने वाले समय में राजज़े की एंडिये सरकार गिर जाएगी जेडियू और आरजेडी दोनों ही दलों की तरफ से एक दूसरे को तोड़ने का दावा किया जा रहा है फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ